नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 2022 में इकोनॉमिकल ग्राफ के बारे में। जी हां, देश और दुनिया में फाइनेंशियल स्थिति किस तरह से रहने वाली है, क्या हमारा देश आर्थिक मंदी से बाहर निकल पाएगा, क्या देश और दुनिया में आर्थिक मंदी के कारण से कोई बड़ी दिक्कतें, बड़ी परेशानियां तो नहीं होंगी, शेयर मार्केट कितना ऊपर कितना नीचे जाएगा, सोने चांदी का क्या हाल रहेगा, क्रिप्टो करेंसी कब उछाल पर रहेगी और कब डाउन ट्रेंड पर रहेगी, ऐसे बहुत सारे सवाल मेरे पास देखने को मिले थे। सारे सवालों के जवाब मैं आपको आज देने की कोशिश करूंगा और उम्मीद करूंगा कि वीडियो भी आपको अच्छा लगेगा। 2022 इकोनॉमी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी साल है। जी हां, 2022 का साल इकोनॉमी के लिए इसीलिए जरूरी है क्योंकि आने वाले सालों में आने वाली मंदी को रोकने के लिए ये साल आपका बहुत ज्यादा जरूरी है। इस साल में फाइनेंस को लेके बहुत सारे उतार चढ़ाव होने वाले हैं। मैंने पहले भी अपने वीडियो में कहा था कि 2022 में ये इस बार मार्केट जो है वो ऊपर भी टॉप करेगा और नीचे भी टॉप करेगा, मतलब कि बड़ा क्रैश भी होगा यहां पर और बहुत सारे फ्लक्चुएशंस भी यहां पर देखने को मिलने वाले हैं। तो that's why 2022 financial year बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है इस बार और काफी ज्यादा उतार चढ़ाव आप सभी को देखने को मिलते रहेंगे। यहां पर हर एक प्लेनेट इंपॉर्टेंट होता है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि फाइनेंस को देखना है तो मर्क्यूरी को देख लो, बुध को देख लो, गुरु को देख लो, सूर्य को मत देखो या फिर चंद्रमा को मत देखो। ऐसा नहीं होता है। Every single planet is very very important for any kind of calculations. जैसे हम फाइनेंस की कैलकुलेशन करते हैं, इकोनॉमी को कैलकुलेट करते हैं, तो उसके लिए भी एक सेपरेट पैटर्न बना हुआ है, उसको हम कैलकुलेट करते हैं। शेयर मार्केट के लिए अपना एक कैलकुलेशन है, क्रिप्टो के लिए अपना एक कैलकुलेशन है, सोने चांदी के लिए अपना एक कैलकुलेशन है। So everything is in some pattern जिसको हम फॉलो करते हैं, उसके बाद ही एक रिजल्ट यहां पर निकल के आता है। ऐसे ही रैंडमली कुछ भी बोल देना is not a good thing. इस बार का शेयर मार्केट काफी ज्यादा फ्लक्चुएशन लेकर के आ रहा है, ये तो कंफर्म है। इकोनॉमी इस बार काफी ज्यादा फ्लक्चुएट करती हुई नजर आएंगी। काफी देशों में पैसों को लेके, इकोनॉमी को लेके बहुत ज्यादा परेशानियां रहेंगी और दुनिया के काफी सारे देश इकोनॉमी को लेके काफी ज्यादा परेशान रहेंगे। जैसा कि मैंने कहा, भारत में भी आने वाले सालों में कुछ ऐसी स्थिति बन सकती है जिसके कारण से हम भी इकोनॉमी को लेकर परेशान रहें और उसको कवर करने के लिए 2022 का साल भारत की इकोनॉमी के लिए एक महत्वपूर्ण साल यहां पर होता हुआ नजर आएगा।
चाइना के लिए भी इकोनॉमिकली ये देखा जाए तो 2022 का साल बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। यूएस के लिए भी अपने आप में 2022 का साल काफी ज्यादा महत्वपूर्ण आता है इकोनॉमी के ग्राफ की तरफ को लेकर के अगर हम चलें तो। इस बार चाइना यहां पर मार्केट में भारत की और दुनिया की अर्थव्यवस्था को बिगाड़ने में चाइना का हाल बड़ा रहेगा। जी हां, चाइना का कहीं ना कहीं हाथ रहेगा कि चाइना फ्लक्चुएशन देगा और चाइना मार्केट को बिगाड़ने की कोशिश करेगा। इंटरनेशनल मार्केट को बिगाड़ने में चाइना का हाथ रह सकता है। चाइना यहां पर खुद इकोनॉमिकली थोड़ा सा परेशान होता हुआ नजर आएगा। इंटरनली, इंटरनली अगर देखा जाए तो चाइना को लॉसेस होते हुए नजर आएंगे, इसके कैलकुलेशंस के पूरे पूरे चांसेस यहां पर बनते हैं। भारत के मार्केट को अगर देखा जाए तो भारत के मार्केट में अगर हम देखें तो 15 जनवरी के बाद से ही शेयर मार्केट अपने फ्लक्चुएशंस दिखाना यहां पर शुरू कर देगा। जी हां, 15 जनवरी से लेके 30 जनवरी के बीच में ही आपको एक छोटी सी झलक दिख जाएगी मार्केट की कि पूरे साल किस तरह से मार्केट वेरी करता हुआ नजर आएगा, कब ऊपर और कब नीचे जाएगा, इसको समझ पाना भी मुश्किल हो जाएगा। तो इसीलिए इस बार मार्केट काफी ज्यादा फ्लक्चुएशन देता हुआ नजर आएगा। जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल, ये चार महीने तो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। 16 अप्रैल से पहले पहले का समय जो है ये काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है मार्केट के लिए। इस बीच में मार्केट कई बार उतार चढ़ाव की स्थिति दिखा सकता है। जनवरी का महीना, मार्च का महीना क्रैश का महीना रहेगा कहीं ना कहीं। यहां पर मार्केट में एकदम से उतार और एकदम से चढ़ाव देखने को मिल सकता है। तो ये दो महीने तो यहां पर बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसके बाद अगर हम थोड़ा सा आगे चल के देखें तो सितंबर एंड अक्टूबर का जो समय रहेगा वो भी मार्केट के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट महीना रहेगा। एकदम से सडन डाउनफॉल हमें सितंबर अक्टूबर के आसपास देखने को मिल सकता है। मई, जून और जुलाई का जो समय रहेगा ये मार्केट के बढ़ने का समय रहेगा। जी हाँ, अप्रैल के एंड के बाद जैसे ही मई का महीना लगता है वैसे ही मार्केट में एक अच्छी प्रोग्रेस हमें देखने को मिलने लग जाएगी और मार्केट अच्छे लेवल पे फ्लक्चुएट करता हुआ दिखेगा। चांदी वालों को तो मैंने ऑलरेडी कह दिया है, जो चांदी में डील करते हैं, सिल्वर अच्छा जाएगा इस बार। गोल्ड में थोड़ा सा फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगा, हालांकि बीच में mid of the year gold के लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। यहां पर देखा जाए क्रूड ऑयल के लिए भी देखा जाए तो mid of the year crude oil के लिए भी बहुत ही ज्यादा अच्छे फ्लक्चुएशन देता हुआ नजर आएगा। क्रिप्टो करेंसी एक अगेन एक बार फिर से दो तरफा खेलने की कोशिश करेगी। क्रिप्टो करेंसी पहले डाउन जाएगी, फिर अप जाएगी, फिर वापस डाउन एंड फिर लास्ट में end of the year up जाएगी। चार बार क्रिप्टो करेंसी में बड़े फ्लक्चुएशंस यहां पर आपको देखने को मिलेंगे। इंटरनेशनल मार्केट या ग्लोबल मार्केट की अगर हम बात करें तो यहां पर ग्लोबल मार्केट में भी अमेरिका को थोड़ा सा परेशान होना पड़ेगा। अमेरिका को कहीं ना कहीं फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगा। अमेरिका और चाइना ग्लोबली परेशान होंगे और कुछ देश हैं जहां पर जिना जहां पर पैसों को लेके मतलब इकोनॉमी को लेके बहुत ज्यादा परेशानी रहेगी और उन्हें दूसरे देशों से मदद भी मांगनी पड़ सकती है, ऐसे भी चांसेस बनते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी यहां पर चीज है। यहां पर देखा जाए तो बैंकों में काफी सारे रूल्स में बदलाव किया जाएगा इस बार। इकोनॉमिकली काफी ज्यादा बदलाव यहां पर संभव है। बैंकों में रूल्स चेंज हो जाएंगे, चीजों को लेके रूल्स बदल जाएंगे, वर्ल्ड बैंक का बार बार नाम लिया जाएगा, इस तरह के भी चांसेस आपके देखने को मिलते हैं।
यहां पर देखा जाए तो ये साल बहुत ही अच्छा साल है, भारत अपनी करेंसी भी लॉन्च कर सकता है, इसके भी पूरे पूरे चांसेस यहां पर दिखाई देते हैं। स्पेशली जो समय रहेगा जून जुलाई के आसपास का समय रहता हुआ यहां पर नजर आता है। मई से जुलाई के बीच में काफी स्ट्रॉन्ग चांसेस है कि भारत मार्केट को बिगाड़ने का काम करेगा या भारत मार्केट में एक नया बदलाव करने का काम करेगा, इसके भी चांसेस बनते हैं। यहां पर एक और इंपॉर्टेंट चीज अगर मैं आपको बताऊं तो इस बार हर एक इंडस्ट्री ग्रो करती हुई नजर आएगी और हर एक इंडस्ट्री डाउन ट्रेंड भी देखने की कोशिश करेगी, मतलब कि इंडस्ट्रीज में भी अप एंड डाउन दोनों चीजें यहां पर देखने को मिलेगी। फिल्म इंडस्ट्री क्योंकि आ, अच्छा रहेगा फिल्म इंडस्ट्री के लिए, ग्रो ग्रोथ वाला ईयर रहेगा और इस साल का एंड फिल्म इंडस्ट्री के लिए काफी ज्यादा पॉजिटिव रिस्पॉन्स देता हुआ नजर आएगा। यहां पर दो तीन चीजें हैं जिनको आपको समझना होगा। इस पूरे साल में आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि मार्केट में अपने आप को कम एक्टिव रखिए या फिर कम समय के लिए एक्टिव रखिए, मतलब कि अग्रेसिव अप्रोच मत रखिएगा। प्रॉफिट लेते लेते आप लॉस ले लोगे, ये पूरे पूरे चांसेस यहां पर आपको बनेंगे। छोटे प्रॉफिट के साथ जो आप मार्केट में अपने आप को रखोगे तो वहां पर आपको फायदा मिलेगा। जो बड़े प्रॉफिट के लिए मार्केट में बैठेगा उसको नुकसान के चांसेस यहां पर ज्यादा बनते हुए नजर आएंगे। छोटा प्रॉफिट लो, निकल लो, खुश रहो, तो वो आपके लिए ज्यादा अच्छा जाएगा। The happiness is there but the sadness या फिर सरप्राइजेस आर ऑल्सो there. तो वहां पे आपको सरप्राइज के साथ साथ शॉक ना लग जाए, इस बात का विशेष ध्यान आपको रखना है। यहां पर देखा जाए तो ये जो इस बार का जो मार्केट रहेगा, इस बार इस साल का जो इकोनॉमिकल ग्रोथ रहेगी, ये आपकी एक तरह से ग्रोथ तो रहेगी, बट यहां पर बैलेंसिंग पीरियड बहुत जरूरी है। स्पेशली मई से लेके अगस्त तक के बीच का जो समय रहेगा ये काफी ज्यादा महत्वपूर्ण समय रहता है इस पूरे साल में मार्केट की ग्रोथ के लिए। ये पूरा साल अगर आराम से निकलना है तो ये समय पे आपको ट्रेड करना चाहिए, यही समय ट्रेड के लिए सबसे अच्छा है। जो लोग फ्लक्चुएशन करते हैं, जो इंट्राडे इंट्राडे पर जाते हैं, उनके लिए जनवरी फरवरी का महीना बेस्ट है। आपको कहीं ना कहीं फायदा मिल ही जाएगा, आप बड़े आराम से प्रॉफिट निकाल सकते हैं। इसमें आपको काफी ज्यादा बेनिफिट्स मिलते हुए नजर आएंगे। क्रिप्टो करेंसी पूरे देश को और पूरे विश्व को कहीं ना कहीं चौंकाने वाले काम करने वाली है। इस बार 2022 का मार्केट कुछ इसी तरह से जाता हुआ दिखाई देगा। 2022 में मेडिकल साइंस भी तरक्की करेगी, इसलिए मेडिकल के शेयर्स भी बहुत ही ज्यादा अच्छे जाने वाले हैं, तो उसमें तो कोई डाउट ही यहां पर नहीं है, तो इसीलिए मेडिकल के शेयर्स अच्छे जाएंगे। बैंक निफ्टी भी यहां पर देखा जाए तो अच्छे प्रोग्रेस पे रहता हुआ नजर आएगा। बैंक निफ्टी भी आपको अच्छे रिजल्ट्स देती हुई नजर आएंगी। निफ्टी फ्लक्चुएशन देगी और सेंसेक्स भी यहां पर फ्लक्चुएशन देता हुआ नजर आएगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो डेफिनेटली यहां पर फ्लक्चुएशंस हैं और डेट्स मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है। जनवरी के महीने में 15 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक के बीच का जो समय है, खासकर इसको और डिटेल में बताऊं तो 16 जनवरी से लेकर 20 जनवरी तक के बीच का जो समय है ये बहुत इंपॉर्टेंट समय है मार्केट के लिए और ट्रेडिंग के लिए। इसके बाद अगर दूसरे समय को हम देखें तो यहीं पर दूसरा समय आता है आपका 19 फरवरी से लेके 26 फरवरी तक के बीच का जो समय है, ये भी एक महत्वपूर्ण समय यहां पर होने वाला है।
तीसरा समय जो आता है आपका, तीसरा समय यहां पर आता है मार्च और अप्रैल के बीच का समय, जो मिड टर्म रहेगा। स्पेशली अगर मैं देखूं तो 7 मार्च से लेके 7 अप्रैल तक के बीच का जो समय है ये भी काफी ज्यादा फ्लक्चुएशन वाला रहेगा। कुछ मुद्दे निकल के आने वाले हैं, 100% कुछ मुद्दे यहां पर आपको देखने को मिल जाएंगे। कुछ ऐसे मुद्दे, गड़े मुर्दे जो कि यहां पर आपके अनएक्सपेक्टेड होंगे। कोई बड़ा घोटाला यहां पर बाहर निकल के आ सकता है, जी हां, कोई बड़ा स्कैम यहां पर हो सकता है और शेयर मार्केट में, इकोनॉमी में बड़ा परिवर्तन भी हमें यहां पर देखने को मिलने वाला है। कोई कंपनी एकदम से डाउन जाते जाते एकदम से ऊपर जा सकती है, कोई व्यक्ति किसी कंपनी को खरीद सकता है, इस तरह के भी चांसेस यहां पर बनते हैं जो कि ब्रेकिंग न्यूज बनाने के काम करेंगे। तो मार्च और April will be the full on breaking news month and यहां पर मार्केट में काफी ज्यादा मजा आने वाला है इस साल। इकोनॉमी के ग्राफ बढ़ते हुए ही नजर आएंगे, इकोनॉमी अच्छी है 2022 में और एक ग्रोथ की इकोनॉमी यहां पर देखने को मिलेगी। चाइना हालांकि इकोनॉमिकली पूरे वर्ल्ड को डिस्टर्ब करने का काम करेगा और वो भी आप सभी यहां पर देखेंगे। उम्मीद करता हूं कि आप सभी इसी तरह से इकोनॉमिकली अपने आप को स्ट्रांग बना के रखेंगे, कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आएगी और एक अच्छे लेवल पे आप अपने आप को स्टेबल करते हुए नजर आएंगे। उम्मीद करता हूं कि वीडियो भी आपको अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।